तो दोस्तों देखिए market में हमको Recovery के संकेत देखने को मिल रहे हैं। निफ्टी अब आप देखेंगे तो हरे निशान में यहाँ पर ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। हालांकि market जब आज ओपन हुआ था तो दोस्तों देखिए एक गैप डाउन ओपनिंग हमको होती हुई देखने को मिली थी, लेकिन उसके बाद से आप देखेंगे तो Recovery यहाँ पर जारी है। तो ये Recovery क्यों आ रही है, इसके पीछे क्या अपडेट है? तो जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर एक बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है जिसकी वजह से market में हमको अब पॉजिटिविटी देखने को मिल रही है। तो ये क्या अपडेट है, इसको पूरा डिटेल में हम समझने की कोशिश करेंगे, इसका क्या इंपैक्ट होगा उसको हम जानने की कोशिश करेंगे। और साथ ही में दोस्तों इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे, एक यहाँ पर बड़ी अपडेट निकल के सामने आ रही है केमिकल कंपनीज के रिगार्डिंग, जहां पर मोतीलाल ओसवाल की एक Research Report है वो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। कौन सी कंपनीज को यहां पर कवर किया गया है और कौन सी कंपनीज पर बाई टारगेट दिए गए हैं, कौन सी कंपनीज पर हमको थोड़ा अभी कॉशियस रहने की जरूरत है, उसके पीछे क्या रीजन है, इस वीडियो में हम पूरी चर्चा करने वाले हैं। तो वीडियो को दोस्तों बिना स्किप करे पूरा जरूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए, इन्फॉर्मेशन पसंद आए तो प्लीज दोस्तों एक लाइक करके अप्रिशिएट जरूर कीजिएगा। तो क्या है अपडेट, चलिए मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूंगा। तो आप देख पा रहे हैं दोस्तों आज ही की लेटेस्ट अपडेट है जहां पर Russia and Ukraine to begin peace talks at 3:30 PM। तो जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर ये बहुत ही पॉजिटिव अपडेट निकल के सामने आ रही है जहां पर Russia एंड ukraine के बीच ये शांति वार्ता शुरू हो सकती है एट 3:30 PM। तो साढ़े तीन बजे के आसपास ये पीस टॉक हमको शुरू होती हुई देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर दोस्तों होप कर रहे हैं कि ये जो पीस टॉक है सक्सेसफुल रही, ये जो शांति वार्ता है सक्सेसफुल रहे और ये जो वार, ये जो वॉर चल रही है, ये जो क्राइसिस चल रही है यहाँ पर समाप्त हो। डेफिनेटली यहाँ पर ह्यूमन लाइफ तो सफर कर ही रही है दोस्तों, कहीं ना कहीं यहाँ पर दूसरी इकोनॉमीज भी सफर कर रही है। तो let's see यहाँ पर दोस्तों इसका क्या आउटकम आता है, लेकिन हम होप करते हैं कि यहाँ पर पॉजिटिव आउटकम हो। और देखिए ukraine ने दोस्तों यहाँ पर अग्रीड कर लिया था संडे को to hold peace talks with Russia at Belarus border. तो इसका क्या आउटकम आता है ये तो दोस्तों हमको आने वाले समय में ही पता चलेगा। लेकिन अभी भी अगर बात करें, हालांकि ये शुरुआत हुई नहीं है अभी शांति वार्ता की, लेकिन Russia की जो शेलिंग है वो अभी भी कंटिन्यू है। जो ईस्टर्न रीजन्स हैं ukraine के, कीव की बात करें, खार्किव की बात करें, वहां पर अभी भी कंटिन्यूस शेलिंग जारी है। और टॉप यूएस इंटेल ऑफिसर्स जो सोर्सेज हैं दोस्तों उनकी तरफ से यहाँ पर खबर आ रही है कि अगर, अ, यहाँ पर हो सकता है कि बेलारूस जो है Russia को सपोर्ट करता हुआ नजर आए और बेलारूस यहाँ पर जो अपने मिलिट्री ट्रूप्स हैं वो ukraine की तरफ भेजता हुआ नजर आ सकता है। तो यहाँ पर दोस्तों इसका जो भी, अ, आउटकम निकलेगा वो यहाँ पर हमको तो समय के साथ ही पता चलेगा, लेकिन यहाँ पर होप ऐसी बताई जा रही है एज पर द रिपोर्ट्स यहाँ पर बताया जा रहा है कि यहाँ पर सक्सेसफुल होता हुआ नजर आएगा। ukraine नहीं चाहेगा कि यहाँ पर ये वॉर और जारी रहे, उनकी जो, अ, जो जनता है उनको यहाँ पर जो ये जो पॉपुलेशन है, जो यहाँ पर कंट्री है उसको और ज़्यादा सफ़र करना पड़े। तो let's hope दोस्तों यहाँ पर, अ, let's see यहाँ पर क्या होता है क्या नहीं होता ये तो हमको पता चलेगा, लेकिन at this point of time हमको यहाँ पर ये एक पॉजिटिव न्यूज़ देखने को मिल रही है पीस टॉक्स के रिगार्डिंग, जिसकी वजह से market रिकवर कर रहा है। अब यहाँ पर दोस्तों देखिए Russia ukraine की वजह से आपको जैसा कि पता ही है कि क्रूड ऑयल के दाम जो है तेजी से बढ़ते हुए नजर आए और ये ब्रेंट क्रूड ऑयल का दोस्तों चार्ट है, आप देखिए कि यहाँ पर 105 डॉलर पर बैरल की यहाँ पर जो है प्राइसेस जा पहुंची थी, लेकिन जैसे ही यहाँ पर पीस टॉक्स की यहाँ पर बात आ रही है यहाँ पर थोड़ा सा कूल ऑफ होता हुआ नजर आ रहा है। अब जो है ब्रेंट क्रूड यहाँ पर बेसिकली 98 डॉलर प्रति बैरल के आसपास ट्रेड करा, जो कि एक पॉजिटिव है। तो यहाँ पर अगर ये सक्सेसफुल रहता है, ये आउटकम यहाँ पर पॉजिटिव आता है इस पीस टॉक का, तो ब्रेंट क्रूड दोस्तों यहाँ से और कूल ऑफ होता हुआ नजर आएगा। और ब्रेंट क्रूड बेसिकली अगर क्रूड ऑयल सस्ता होगा तो यहाँ से दोस्तों आप समझ सकते हैं कि कई सारी कंट्रीज, कई सारी इकोनॉमीज यहाँ पर वापस से रिवाइव करती हुई, कई सारे सेक्टर्स वापस से रिवाइव करते हुए नजर आ सकते हैं। और इसी में दोस्तों एक मेजर सेक्टर है जो कि काफी ज्यादा डिपेंडेंट है क्रूड ऑयल पे, वो है यहाँ पर केमिकल सेक्टर। और इसी के रिगार्डिंग दोस्तों यहाँ पर एक Research Report सामने आई है मोतीलाल ओसवाल की, आप देख पा रहे हैं 25 फरवरी की ये लेटेस्ट Research Report है। तो इसमें यहाँ पर बताया गया है कि जो specialty कंपनी है, जो स्पेशलिटी केमिकल कंपनीज हैं, वो यहाँ पर प्राइसिंग पावर रिटेन करती हुई नजर आ सकती है, क्योंकि इनका जो कंट्रीब्यूशन है स्पेशलिटी केमिकल का वो अब उनके रेवेन्यू में अराउंड 99% के आसपास हमको देखने को मिलता है। तो उनको दोस्तों यहाँ पर बाय रेटिंग दी गई है। अगर मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पर ब्रीफ देना चाहूँ, हालांकि रिपोर्ट काफी बड़ी है, मैं यहाँ पर आपको सिर्फ संक्षेप में बताना चाहूंगा कि देखिए यहाँ पर क्या कहा गया है। As, uh, the, as per their study confirms the hypothesis that the companies which have higher contribution from specialty chemicals were able to manage their gross margins much better than the ones that have higher contribution from the commodity chemicals. तो यहाँ पर जिनका contribution commodity chemicals का ज़्यादा है जिन कंपनीज में, तो वो यहाँ पर बेसिकली उनके मार्जिन्स यहाँ पर प्रेशर में आते हुए देखने को मिल सकते हैं, लेकिन यहाँ पर जो स्पेशलिटी केमिकल कंपनी है वो अपने मार्जिन्स को यहाँ पर मैनेज करते हुए नजर आ सकते हैं। तो यहाँ पर जो मोतीलाल ओसवाल की टॉप पिक है दोस्तों, इसमें आप देख सकते हैं गैलेक्सी सर्फेक्टेंट है, विनती ऑर्गेनिक्स है, नोसिल है, गैलेक्सी सर्फेक्टेंट है, बेसिकली क्लीन साइंस है और न-, नवीन फ्लोरिन फाइन ऑर्गेनिक्स है। तो यहाँ पर कुछ कंपनीज हैं जिनको इन्होंने यहाँ पर, अ, टॉप पिक के, अ, रूप में देखा है, क्योंकि इनका जो इसमें भी दोस्तों टॉप पिक अगर बात करें तो यहाँ पर जो इनकी टॉप पिक है वो basically Navin fluorine, fine organics, Galaxy surfactant, clean science, NOCIL और यहाँ पर विनती ऑर्गेनिक्स है। अब यहाँ पर कमोडिटी केमिकल्स की बात करें तो alkyl amines, Atul, Deepak nitrite, NOCIL वगैरह ये जो है बेसिकली इनका जो डिपेंडेंस है क्रूड ऑयल पे वो काफ़ी ज़्यादा है, जिसकी वजह से इनके मार्जिन प्रेशर में आते हुए देखने को मिल सकता है। अगर मैं आपको एक रिपोर्ट दिखाना चाहूँ, बहुत ही इंटरेस्टिंग रिपोर्ट है जिससे आपको पता चलेगा कि देखिए जो कंपनीज हैं जिनकी क्रूड ऑयल पे यहाँ पर डिपेंडेंसी काफ़ी ज़्यादा है वो हैं basically Balaji amines, alkyl amines जो कि मिथेनॉल, अमोनिया, इथाइल अल्कोहल इनका एक मेजर रॉ मटेरियल है। SRF, Navin fluorine, Gujarat fluoro chemicals यहाँ पर इनकी क्रूड बेस्ड जो क्रूड, क्रूड जो डिपेंडेंसी है वो बहुत ही कम है, इनके जो रॉ मटेरियल है वो फ्लोरोस्पार है। तो यहाँ पर नवीन फ्लोरीन बेसिकली आप देखिए इतना ज़्यादा करेक्ट होता हुआ हमको देखने को नहीं मिला। बालाजी अल्काइल अमाइंस बहुत ज़्यादा करेक्ट हुआ है। फाइन ऑर्गेनिक्स की बिल्कुल भी यहाँ पर डिपेंडेंसी नहीं है और आप देख पा रहे हैं फाइन ऑर्गेनिक्स दोस्तों ऑल टाइम हाई यहाँ पर अगेन यहाँ पर लगाता हुआ नजर आ रहा है।
Camlin fine science, clean clean sciences यहाँ पर इनकी रॉ मटेरियल पर डिपेंडेंसी काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि इनका जो रॉ मटेरियल है फिनॉल है, एसीटोन है, मिथेनॉल है, तो इनकी डिपेंडेंसी ज़्यादा है। गैलेक्सी सर्फेक्टेंट की यहाँ पर नहीं है। नोसिल की यहाँ पर डिपेंडेंसी है, आरती इंडस्ट्रीज की डिपेंडेंसी है, अतुल की, दीपक नाइट्राइट की, विनती ऑर्गेनिक्स की क्रूड ऑयल पर डिपेंडेंसी काफ़ी ज़्यादा हमको देखने को मिलती है। ठीक है, नियोजन केमिकल की यहाँ पर डिपेंडेंसी है, केमकॉन की डिपेंडेंसी है, मेघमनी सॉरी नियोजन और केमकॉन की यहाँ पर डिपेंडेंसी नहीं है, मैगमनी मेघमनी की यहाँ पर डिपेंडेंसी है। तो ये जो कंपनी है बेसिकली यहाँ पर प्रेशर में आती हुई देखने को मिल सकती है, जो बेसिकली कमोडिटी एलिमेंट थोड़ा सा वहाँ पर देखने को मिलता है और जिनका क्रूड ऑयल डिपेंडेंसी काफ़ी ज़्यादा है, तो उसमें आप देख सकते हैं दीपक नाइट्राइट है, अल्काइल अमाइंस, बालाजी अमाइंस है और क्लीन साइंस है, इनके मार्जिन पे थोड़ा प्रेशर देखने को मिल सकता है। लेकिन क्लीन साइंस की अगर बात करें तो इसका specialty कंट्रीब्यूशन दोस्तों 99% का है, तो यहाँ पर इनके मार्जिन सस्टेन होते हुए देखने को मिल सकते हैं। और यहाँ पर इन्वेंट्री पे भी डिपेंड करता है किस प्रकार से इन्होंने मैनेज किया। तो क्लीन साइंस, ठीक है, clean science, Galaxy surfactant, fine organics, Navin fluorine, ये जो चार कंपनी है ये दोस्तों यहाँ पर पॉजिटिव रह सकती हैं। और अगर क्रूड ऑयल के प्राइसेस और गिरते हुए नजर आए तो आपको यहाँ से और ये अच्छा परफॉर्म करते हुए नजर आ सकते हैं। तो इस रिपोर्ट में यहाँ पर बताया गया है बेसिकली, एक मैं अगर आपको बेसिक सिंपल टर्म्स में समझाऊं तो specialty केमिकल्स की जो कंपनी है वो अच्छा परफॉर्म करती हुई नजर आ सकती है, लेकिन जो बेसिकली जिसमें थोड़ा बहुत भी कमोडिटी एलिमेंट है, जैसे कि दीपक नाइट्राइट हो गया या फिर आरती इंडस्ट्रीज हो गया या फिर बालाजी अमाइंस, अल्काइल अमाइंस हो गया, इनमें हमको प्रेशर देखने को मिल सकता है। तो ये है दोस्तों इस रिपोर्ट में बताया गया है बेसिकली। तो इन कंपनीज पे आपको थोड़ा सा कॉशियस रहना है, बालाजी अमाइंस, अल्काइल अमाइंस और दीपक नाइट्राइट, इनमें थोड़ी बहुत प्रेशर आ सकता है अगर क्रूड ऑयल की प्राइसेस यहाँ से बढ़ते हुए और देखने को मिले तो। लेकिन अगर हम थोड़े फ्यूचर की बात करें, मतलब थोड़ा आगे आने वाले समय की बात करें, तो यहाँ पर कोई अच्छी कंपनी जो है वो अच्छा परफॉर्म करती हुई नजर आएगी क्योंकि डिपेंडेंसी कम है। फाइन ऑर्गेनिक्स की बात करते हैं, गैलेक्सी सर्फेक्टेंट की बात करते हैं, तो ये कंपनी दोस्तों अच्छा परफॉर्म करती हुई नजर आ सकती है and specially S R F and Navin fluorine, तो ये चार कंपनीज अच्छा परफॉर्म करती हुई नजर आ सकती है। तो यहाँ से दोस्तों आई होप कि ये जो है पीस टॉक यहाँ पर जो है सक्सेसफुल हो और क्रूड ऑयल के यहाँ पर प्राइसेस हमको कम होते हुए देखने को मिले और जो specialty chemical sector है वो वापस से परफॉर्म करता हुआ नजर आए। लेकिन at this point of time हमको यहाँ पर देखना पड़ेगा अगले क्वार्टर के नंबर्स, यानी कि क्यू फोर के नंबर्स हमको देखने पड़ेंगे, जहाँ पर क्रूड ऑयल की डिपेंडेंसी जिन कंपनीज पे ज़्यादा है, लेट्स यहाँ पर उनके मार्जिन किस प्रकार आते हैं। तो मेरे ख्याल से दोस्तों अभी आपको थोड़ा बहुत यहाँ पर वेट करना चाहिए, वेट एंड वॉच की यहाँ पर आपको जो है स्थिति को अब यहाँ पर आपको देखना चाहिए, वेट एंड वॉच करना चाहिए। अगले क्वार्टर के नंबर्स आपको देखने चाहिए, कंपनीज में किस प्रकार के मार्जिन यहाँ पर सस्टेन रहते हैं नहीं रहते हैं, उसके बेसिस पे आपको आगे अपनी जो है पोजीशन को और बढ़ाना चाहिए। तो मौका पूरा मिलेगा, इसका मतलब ये नहीं है कि यहाँ पर कंपनी खराब हो गई, बस ये क्रूड ऑयल का जो इंपैक्ट है वो पड़ रहा है इन कंपनीज पे। जैसे ही क्रूड ऑयल यहाँ पर सस्ता होगा, यहाँ पर कूल ऑफ होगा, तो अगेन ये कंपनीज आपको अच्छा परफॉर्म करती हुई नजर आएगी, इनके जो ग्रॉस मार्जिन है वो वापस से इंप्रूव होते हुए आपको नजर आएंगे। तो ये है दोस्तों अपडेट।
एक बार निफ्टी की बात कर लेते हैं। निफ्टी आप यहाँ पर देखें कि अभी भी 200 डे मूविंग एवरेज के नीचे है, तो अभी भी यहाँ पर जो ट्रेंड है वो काफ़ी नेगेटिव, मतलब ट्रेंड जो है पॉजिटिव नहीं है, तो उसके हिसाब से आपको यहाँ पर अग्रेसिव नहीं होना है। जैसे हमने बोला है मार्च अप्रैल का अभी हमको देखना पड़ेगा, क्वार्टर फोर के नंबर्स यहाँ पर देखने पड़ेंगे केमिकल सेक्टर की कंपनीज के और दूसरी कंपनीज के मेजरली, तो यहाँ पर उसके बेसिस पे हम आगे के डिसीजन लेंगे। और जो कंपनीज अभी दोस्तों यहाँ पर करेक्शन आ रही है, अगर यहाँ पर आपको अपनी SIP जारी रखनी है तो स्पेसिफिक रहिए, बहुत ही स्टॉक स्पेसिफिक, जहाँ पर आपको कन्विक्शन है वहाँ पर आपको अभी बाय करते रहना है। इसका मतलब ये नहीं है कि आपको यहाँ पर टाइम करना है मार्केट को। दोस्तों देखिए मार्केट को कोई टाइम नहीं कर सकता, यहाँ से हमको पता नहीं कहाँ बॉटम होगा, यहाँ से हमको पता नहीं क्या मार्केट यहाँ से ऊपर भागेगा या नहीं, लेकिन आपको क्या करना है, स्टॉक स्पेसिफिक अप्रोच रखनी है, उस पर आपको यहाँ पर धीरे धीरे अपनी कंपनीज में SIP करनी है, एक एक स्टॉक, दो दो स्टॉक, जितनी भी आपकी कैपेबिलिटीज है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर आप उस हिसाब से अपना डिसीजन ले सकते हैं। तो I hope ये वीडियो दोस्तों आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और ऐसी अपडेट्स मैं आपके लिए आगे भी लाता रहूंगा। चैनल को आप सब्सक्राइब करके रख सकते हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.